नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका STUDY FOR INDIA में। मैं नीरज गुप्ता आप लोग का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। देखिए, UPTET 2018 के लिए आज OFFICIAL ANSWER KEY जारी की जाएगी, क्योंकि आज है 20 नवंबर और 20 नवंबर को OFFICIAL ANSWER KEY जारी करने की बात कही गई थी पीएनपी के द्वारा, यानी कि परीक्षा नियामक प्राधिकारी के द्वारा। UP basic E D U dot government dot in पर OFFICIAL ANSWER KEY जारी की जाएगी। सभी लोग आप जो है इसको डाउनलोड करके अपने मार्क्स अच्छे से मिला लीजिएगा। हम मेरे ख्याल से 3 बजे के बाद जो है ये अपलोड कर दी जाएगी वेबसाइट पर, और इसी वेबसाइट पे जाकर आप OFFICIAL ANSWER KEY डाउनलोड करिएगा। और पेपर से ना मिला करके आप ओ एम आर शीट जो कैंडिडेट कॉपी आपको मिली होगी ग्रीन कलर की, तो उससे आंसर की को आप मिलाइएगा, क्योंकि पेपर में कुछ और मार्क किए रहते हैं लोग और कलर करते समय कुछ और मार्क कर देते हैं। तो जहाँ भी एक या दो मार्क्स का गैप है वो आपको वहाँ पे नहीं मिल पाएगा। तो अच्छे से मिलाने के लिए आप ओ एम आर की जो कॉपी आप कलर किए हैं उससे आप आंसर को अच्छे से मिला लीजिएगा। और हाँ, इसमें एक बात यह है कि जिनके भी 70 अनऑफिशियल आंसर की से 75 से 80 मार्क्स के बीच में है, लेकिन वो क्या करें अब, इसमें OFFICIAL ANSWER KEY अभी जारी की जाएगी तो उसके नीचे ही ये आपत्ति प्रश्न मांगा गया है, किन किन प्रश्नों पर आपत्ति आपको दे सकते हैं जिस पर आपको आपत्ति है कि इसका आंसर ये नहीं ये होगा, तो वो आपत्ति का एक प्रारूप भी जारी करेंगे नीचे, तो उसी प्रारूप के अकॉर्डिंग ही आपको आपत्ति करना पड़ेगा, ठीक है। और ऐसे अनुमन्य नहीं है कि आप किसी भी तरीके से आपत्ति दे दे तो उसको मान्य कर दिया जाएगा, नहीं, उसका एक प्रारूप है, वो भी आपको वेबसाइट में आंसर की के साथ ही नीचे प्रोवाइड कराया जाएगा और कैसे आपत्ति देनी ये भी अच्छे से भली भांति आपको बताया जाएगा। तो पूरा इस वीडियो हम डिस्कस कर रहे हैं कि कैसे आप आपत्ति दें। सबसे पहले हम आपको बता दें कि आपत्ति किन किन प्रश्नों पर देनी है। तो उसके पहले अगर आप जिसकी भी 75 से 85, सॉरी, 75 से 80 मार्क्स बन रहे हैं, या जो, जो जनरल कैटेगरी में हैं जिनके 85 टू 90 मार्क्स यानी कि 89 मार्क्स बन रहे हैं, अगर वो एक या दो मार्क्स से पीछे होते हैं, अगर आपको आंसर की जारी होती है, ऐसा आपको लगता है कि कोई इस प्रश्न का आंसर ये नहीं ये होना चाहिए, तो आप उन प्रश्नों पर बेशक आपत्ति डालिएगा। आपत्ति लेने का समय जो पीएनपी के द्वारा निर्धारित किया गया है 23 नवंबर को शाम तक ये आप आपत्ति दे सकते हैं। तो हमारे ख्याल से वेबसाइट के थ्रू ही ऑनलाइन ही आपत्ति ये ले सकते हैं, क्योंकि डाक का, डाक के थ्रू ही आपत्ति लेने का समय ही नहीं है, तो ऑनलाइन ही आपत्ति आपको दर्ज करना पड़ेगा। आपत्ति आपको कैसे दर्ज करानी है आपको बता दें, हालांकि वो वेबसाइट पर जारी की जाएगी। मान लीजिए प्रारूप है तो आपको क्वेश्चन नंबर वगैरह आपको बताना होगा कि कौन सा सेट्स, पहले तो सीरीज बताएंगे कौन सी सीरीज है, ए बी सी या डी, पहले ये चीज़ आपको बताएंगे, आप बताएंगे। फिर कौन सा सेक्शन है आपका, चाहे चाइल्ड साइकोलॉजी का सेक्शन हो, चाहे हिंदी का, इंग्लिश का, जो भी हो, उस क्वेश्चन नंबर को आप देखेंगे।
मान लीजिए 123 क्वेश्चन पे आपको आपत्ति देना है तो उस क्वेश्चन का आंसर आयोग के द्वारा क्या दिया गया है और आपके द्वारा उसका आंसर क्या होगा, ठीक है, आपके द्वारा उसका आंसर क्या होगा, और आपको यहाँ पर नीचे सोर्सेज दिखाने होंगे और सोर्सेज जो है वो ऑथेंटिक होने चाहिए। ये नहीं कि कहीं भी जो ढेर सारे प्रकाशन आपको मार्केट में हैं उन प्रकाशन को मान्य नहीं किया जाएगा। जो ऑथेंटिक सोर्सेज हैं, जो प्रसिद्धि पुस्तकें हैं, यानी कि जो गवर्नमेंट की हैं, और इसके अलावा जो एनसीईआरटी के पुस्तकें हैं उसको ही अनुमा मान्य किया जाएगा सोर्सेस को। तो वहाँ से आप ऑथेंटिक सोर्सेस को आप लेकर के आप यहाँ पर आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। तो जहाँ तक आप कर सकते हैं तो उतना आप करने की कोशिश कीजिए। आपत्ति आपसे मांगी जा रही है तो आपत्ति आप दीजिए। फिर इसके बाद जो है चार दिसंबर को, पहले दस दिसंबर था लेकिन अब जो है चार दिसंबर को ही इसका रिज़ल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो अभी से आप प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि सुपर टेट जो होने वाला वो सिक्स जनवरी को ही प्रस्तावित है, सिक्स जनवरी को ही होगा। और सिलेबस हमने एक पहले वीडियो में महासंग्राम करके एक वीडियो अपने अपलोड किया है, जिसमें सिलेबस को पूरा टॉपिक वाइज हमने उसको डिस्क्राइब किया है। तो वहाँ से आप जाके देख सकते हैं क्या क्या चीज़ें आपको पढ़नी है। सिलेबस बहुत बड़ा है, अभी से आप मेहनत करेंगे तभी जाके वो सिलेबस कवर हो पाएगा। हालांकि जो पहले से पढ़ रहे हैं उनके लिए कोई बहुत आवश्यकता नहीं है, थोड़ी सी तैयारी आपको प्रिपरेशन अच्छे से करनी पड़ेगी। और हमने एक ट्वेंटी फाइव हंड्रेड की सीरीज की जो है एक मॉक टेस्ट जो है शुरू शुरू करेंगे हम। तो उसमें जो है टोटल आपके करंट अफेयर्स के वीडियो, हिस्ट्री के वीडियो, यानी कि इंडियन नेशनल मूवमेंट जो है आपके इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के, ठीक है, जितने भी वीडियो हैं हिंदी के, इंग्लिश के, सभी वीडियो आपको जो है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे, जिससे प्रश्न बनने की सबसे बड़ी संभावना है। इसलिए दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और हमारे साथ जुड़े रहें। आपको हम बता देते हैं कि कौन-कौन से प्रश्न पर आपत्ति आप दे सकते हैं। हालांकि आयोग पहले से ही उन प्रश्नों को डिलीट कर सकता है। देखिए कौन से डिलीट प्रश्न होने वाले हैं, आइए हम उसके देख लेते हैं पूरे पेपर को। देखिए सबसे पहले तो आपका चाइल्ड साइकोलॉजी का सेकंड क्वेश्चन है, ये सी सीरीज़ है, ठीक है। तो चाइल्ड साइकोलॉजी का आपका सेकंड क्वेश्चन है कि सीखने के वक्र अभ्यास द्वारा सीखने की मात्रा, गति, प्रगति की सीमा को ग्राफ द्वारा पर प्रदर्शित करते हैं, यह किसने कहा? तो ये जो है इसका राइट आंसर गेट्स है, जो कि ऑप्शन में आपको नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो ये चारों ऑप्शन जो है यहाँ पर गलत है, तो आयोग जो है पीएनपी जो है इस क्वेश्चन को यहाँ से डिलीट कर सकता है। डिलीट करेगा तो ठीक है, नहीं डिलीट करेगा तो इस क्वेश्चन पर आप आपत्ति डाल सकते हैं। जिनका भी एक या दो मार्क्स से रुक रहा है उनके लिए हम बता रहे हैं कि एक दो मार्क्स अगर ये क्वेश्चन डिलीट होता है तो उस क्वेश्चंस के मार्क्स सबको प्रोवाइड कराए जाएंगे। अगर सबको प्रोवाइड होता है, अगर मान लीजिए आप एट्टी वन पे हैं, S C S T O B C category के बिलोंग करते हैं तो आपका एट्टी टू हो जाएगा। अगर आप जनरल कैटेगरी के आपके एट्टी नाइन मार्क्स आ रहे हैं तो आप नाइन्टी हो जाएंगे और आप जो है एलिजिबल हो जाएंगे सुपर टेट के लिए। एक क्वेश्चन आपको हम और बता दे रहे हैं हिंदी का।
देखिए, हिंदी सीरीज आप देखेंगे तो इसमें हिंदी सेक्शन के 59 क्वेश्चन में जिसमें तद्भव और उसके तत्सम का कौन सा मेल गलत है, ठीक है, तो इसमें देखिए लौंग का लवंग होता है, ये बिल्कुल सही है, और आंत का अंत्र होता है, ये भी सही है, आयसु का आदेश होता है, ये भी सही है। इसका हमें अभी नहीं मिला है क्योंकि पृथ्वीनाथ पांडे में आप देखेंगे तो आयसु पृथ्वीनाथ पांडे की हिंदी की बुक आती है, उसमें आप देखेंगे तो आयसु का आदेश होता है तत्सम, ठीक है, आयसु होता है तद्भव, लौंग का लवंग आपको मिल जाएगा, आंत का अंत्र मिल जाएगा वहाँ पर, ठीक है। लुनाई का लवणत्या जो है ये अभी हमें नहीं मिला है, ऐसा माना जा रहा है कि ये भी जो है इसका सही तत्सम और तद्भव है। तो इस क्वेश्चन पे भी आप आपत्ति दर्ज कर सकते हैं, लेकिन एक बार आप हरदेव बाहरी की बुक उठा के देख लीजिएगा तद्भव और उसके तत्सम। हालांकि मेरे पास अवेलेबल है, लेकिन जहां पर हम हैं इस समय वहां पर इस समय मेरे पास मेरे पास अवेलेबल नहीं है, ठीक है, तो इसलिए नहीं तो हम आपको इस क्वेश्चन को क्लियर कर देते। हरदेव बाहरी का बुक उठाएंगे, तद्भव तत्सम के आप चैप्टर में जाएंगे तो वहाँ पे आपको चारों ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा, ठीक है, चारों का आपको मिल जाएगा, तो वहाँ से आप मिला सकते हैं। यही हमको नहीं मिला है, बाकी ये तीनों हमको मिल चुका है, तो ये तीनों आपके सही हैं। ये अगर ये भी अगर सही होगा तो यहाँ पूछा हुआ है गलत, तो ये सीधे सीधे आपका क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। तो इस पर भी आप आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। तो ये दो क्वेश्चन हमें अभी दिख रहा है जिस पर आपत्ति दर्ज कर सकते हैं। अगर क्वेश्चन डिलीट होते हैं तो अच्छी बात है, उसके मार्क्स ऑलरेडी आप सभी लोगों को मिल जाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो इस वीडियो में इतना ही, हमारे साथ जुट जुड़े रहिए, STUDY FOR INDIA को सब्सक्राइब जरूर कर दें और 2500 प्रश्नों की सीरीज बहुत जल्द यानी कि 25 नवंबर से ही 25 नवंबर से पहले ही स्टार्ट कर दी जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।